राम राम। आज हम श्रीमद् भगवत गीता की अध्याय सात Gyan Vigyan Yogo का श्लोक सत्ताईस देखते हैं। पहला चरण, इच्छा, ई के साथ आधा चा, इच्छा, इच्छा, द्वे, द्वे को अपन राइट साइड में देखेंगे पहले कैसे पढ़ते हैं। इसका मतलब हुआ द आधा और व आपको पूरा दिख ही रहा है, व पूरा। यहाँ पर ई की मात्रा है तो द्वे में क्या होगा, आधा द ऐसा का ऐसा और व पे ए की मात्रा लग गई, बना क्या द्वे, दवे नहीं पढ़ना, द्वे। द्वेष पूरा श में अमिक्स करेंगे, द्वेष, स में अमिक्स स, मुंह के साथ आधा त समुत, थे, न में अमिक्स करेंगे थे न, समुत्थेन। पहला चरण रिपीट करेंगे, इच्छा द्वेष समुत्थेन। दूसरा चरण ध्यान से, पहला शब्द बहुत ध्यान से सुनिएगा। द्व, वही चीज जो यहाँ पर पढ़ी थी, आधा द और व पूरा, इसको क्या पढ़ा, द्व, ठीक है। फिर है आधा न, तो इसको पढ़ा द्व, द्व के साथ आधा न पढ़ेंगे तो क्या हो गया, द्वन, क्या हो गया, द्वन। फिर ये वापस क्या हो गया, आधा द और व पूरा, तो द्वन द्व, द्वन द्व। पीछे वाले में व में अमिक्स करना नहीं भूलना है। इधर जो व पूरा आया था उस व पूरे के साथ आधा न कर दिया, आधा द पूरा और व के साथ आधा न कर दिया, तो द्वन। फिर इसमें द्व, द्वंद्व, मोहे न में अमिक्स करेंगे, मोहे न, भारत, र त पूरे पूरे अक्षर दोनों में अमिक्स करेंगे, भारत। दूसरा चरण रिपीट, द्वंद्व मोहेन भारत। पहला और दूसरा चरण साथ में, इच्छा द्वेष समुत्थेन द्वंद्व मोहेन भारत। तीसरा चरण, स, स में अमिक्स करेंगे, स व के ऊपर है आधा र, इसको राइट साइड में देखेंगे, ऊपर मात्रा आधा र और व पूरा, तो स के साथ आधा र सर व, भ पे बड़े ऊ की मात्रा लंबा खींचेंगे, भूतानी, स, स के साथ आधा म सम, मोह, शब्द पूरा होने के बाद अनुस्वार आधा म, सम्मोहम। तीसरा चरण रिपीट, सर्वभूतानि सम्मोहम। चौथा चरण, स, स में अमिक्स करेंगे, गे के ऊपर जो मात्रा है वो है आधा र, जो अपन ने यहाँ पढ़ा था ना वही चीज, ऊपर मात्रा आधा र और गे, तो स के साथ आधा र सर्गे, या अंदर मात्रा के अंदर आधा न दिख रहा है, आधे अक्षर को पूरे के साथ पढ़ेंगे यान, त बचा, त पे ई की मात्रा ती, यान्ति, प में अ मिक्स करेंगे प, र के साथ आधा न, परन, त, प, पूरे पूरे अक्षर दोनों में अ मिक्स करेंगे तप, परन तप। चौथा चरण रिपीट, सर्गे यान्ति परन्तप। तीसरा और चौथा चरण साथ में, सर्वभूतानि सम्मोहम सर्गे यान्ति परन्तप। पूरे श्लोक का उच्चारण एक साथ करेंगे। इच्छा द्वेष समुत्थेन द्वन्द्वमोहेन भारत। सर्वभूतानि सम्मोहम सर्गे यान्ति परन्तप। एक बार वापस। इच्छा द्वेष समुत्थेन द्वन्द्वमोहेन भारत। सर्वभूतानि सम्मोहम सर्गे यान्ति परन्तप। श्लोक का अर्थ देखते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट श्लोक है। इससे पहले वाले श्लोक में हमने देखा कि भगवान ने स्वयं को बताते हुए अर्जुन को बोलते हैं कि जो भूतकाल में प्राणी हुए, जो वर्तमान में हो रहे हैं और जो भविष्य में होंगे, उन सबको मैं जानता हूं, लेकिन वो मुझे नहीं जानते हैं। क्यों? क्योंकि भगवान शक्तिशाली है, उनको सब कुछ ज्ञान है आगे और पीछे का। हम मनुष्य अपने भूत के प्राणियों को जान सकते हैं, अपने वर्तमान के को जान सकते हैं, लेकिन भविष्य इन मीन्स फ्यूचर में क्या होगा वो हम नहीं बता सकते, वो केवल भगवान ही बता सकते हैं और भगवान के अलावा केवल भगवान के भक्त उस चीज को जान सकते हैं। ठीक है, तो आज के श्लोक में भगवान क्या बोल रहे हैं, क्यों नहीं जान सकते हैं? क्योंकि इच्छा, इच्छा यानी कामना, किसी भी चीज को पाने की, ठीक है, इच्छा जिसे हम राग भी कह सकते हैं। आप किसी भी चीज की इच्छा कब करते हैं? जब आपको उससे ऐसा लगता है कि मुझे इस चीज से सुख मिलेगा। आपको प्रशंसा चाहिए, आपको आदर चाहिए, आपको धन चाहिए, आपको घर चाहिए, जो भी चाहिए, उस सबको अपन क्यों चाहते हैं कि हमें ऐसा मिलने पर सुख मिलेगा। तो इससे हमारा, जिसको भी हमको ऐसा लगता है कि इससे हमको सुख मिलेगा, वो हमारा हो गया राग। और जिससे हमको लगता है कि ये मेरे को आते ही दुख दे रहा है, या ये आ जाएगा तो मुझे दुख होगा, तो उससे हम करते हैं द्वेष, ये हमें अच्छा नहीं लगता। ठीक है, समुत्थेन यानी राग और द्वेष से उत्पन्न होने वाले क्या, द्वंद्व। द्वंद्व का अर्थ होता है कि कोई चीज हमें अच्छी लग रही है तो हमें वो चाहिए, ये हमें अच्छी नहीं लगती, ये हमें नहीं चाहिए, तो ये एक तरह का द्वंद्व है। कोई चीज पर आप एक जगह पर टिके नहीं हो, ये राग है, एक चीज से द्वेष है, तो ये द्वंद्व मोहेन, इस द्वंद्व मोह से मोहित है ना, द्वंद्व से मोहित, किस द्वंद्व से? राग और द्वेष से। भारत भरतवंशी अर्जुन, सर्व सभी भूतानी प्राणी सम्मोहम, सम्मोहम यानी मूढ़ता, जिसे हम मोहित होना कहते हैं, मूढ़ता। मूढ़ता क्यों बोला? क्योंकि हमारे विवेक को हमने इस संसार के भोग के लिए राग और द्वेष कर कर इससे हमने विवेक को ढक लिया है। वास्तव में हमारे पास में सबसे ज्यादा विवेक है, मनुष्य शरीर में सबसे अधिक विवेक है, जिसका सदुपयोग करके हम परमात्मा की प्राप्ति कर सकते हैं। परंतु हमें ये चीज चाहिए और ये चीज नहीं चाहिए, ऐसा सोचकर हम राग और द्वेष के इस द्वंद्व में इतने मोहित हो रखे हैं कि हम मूढ़ हो चुके हैं और परमात्मा की प्राप्ति के परम लक्ष्य को भूल चुके हैं, इसलिए यहाँ पर मूढ़ता आ जाती है। सर्गे संसार में यान्ति प्राप्त होता है, परंतप शत्रुओं को तपाने वाला। ठीक है, भगवान बोलते हैं हे शत्रु तापन अर्जुन, राग और द्वेष से उत्पन्न होने वाले द्वंद्व से मोहित सभी प्राणी इस संसार में किसको प्राप्त हो रहे हैं? मूढ़ता को प्राप्त हो रहे हैं। मूढ़ता कि अपने विवेक का सदुपयोग नहीं कर रहे हैं, इसलिए बार बार जन्म ले रहे हैं और बार बार मरण हो रहा है, लेकिन शरीर से परमात्मा की प्राप्ति नहीं कर पा रहे हैं। अविनाशी सहज सुख राशि हे नाथ, हे मेरे नाथ, मैं आपको भूलूं नहीं। नारायण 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 नारायण।